सुपर ट्वेल्व के आखिरी मुकाबले में भी सफल रहा है भारत का वार, जहां जाते जाते जिम्बाब्वे को दिया है पछाड़। लेकिन भारत की इस जीत में किन पांच खिलाड़ियों का है सबसे बेहतरीन योगदान, कौन है भारत के लिए इस मुकाबले में जीत के पांच हीरो, उनके बारे में करेंगे बातचीत। बारी बारी से आपको बताएंगे किन पांच खिलाड़ियों ने किस मायने में भारत के लिए किया है सबसे बेहतरीन कंट्रीब्यूशन। Cricket In India के चैनल पर हैं आप, मैं हूं आपके साथ लक्षित। आज हमने देखा मुकाबला शुरू होने से पहले ही इंडियन टीम काफी ज्यादा रिलैक्स थी, क्योंकि इंडियन क्रिकेट टीम ने सेमीफाइनल के लिए पहले ही क्वालिफाई कर लिया था। बस इस मुकाबले के रिजल्ट पर निर्भर था कि इंडिया को सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड से मिलना है या फिर इंग्लैंड से मिलना है। जबकि इस मुकाबले में पहले बल्लेबाजी करते हुए सूर्य कुमार यादव, kl राहुल के बेहतरीन अर्धशतकों की बदौलत भारत ने एक सौ छियासी रन बोर्ड पर लगाए। लेकिन अगर बारी-बारी से देखा जाए कि इन पांच खिलाड़ियों ने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस दिया, इसके अंदर सबसे पहले नंबर पर नाम आ जाता है suryakumar yadav का। पच्चीस गेंदों में इकसठ रनों की धुआंधार पारी खेली suryakumar yadav ने, जिसके अंदर शामिल थे छह चौके चार छक्के। आज शायद ही पूरे मेलबर्न का कोई भी कोना ऐसा बचा होगा जहां suryakumar yadav ने बाउंड्री नहीं लगाई, जहां पर kl राहुल का अर्धशतक के बाद विकेट आया, विराट कोहली आज कुछ ज्यादा बड़ा नहीं कर पाए तो suryakumar yadav ने वहां से रन बनाने का जिम्मा अपने कंधों पर लिया और बेहतरीन बना दिए पच्चीस गेंदों में इकसठ रन। इसके बाद जीत के हीरो के लिस्ट में दूसरे नंबर पर नाम जुड़ जाता है एक खिलाड़ी का जिसका नाम है kl राहुल। पिछले मुकाबले में बांग्लादेश के सामने भी पचास रन बनाए और आज एक मर्तबा फिर से बेहतरीन इक्यावन रनों की पारी खेली kl राहुल ने, तीन चौके तीन छक्के लगाए, जिसके चलते वो हैं हमारे जीत के दूसरे हीरो। जीत के हीरो के लिस्ट में तीसरे नंबर पर नाम जुड़ जाता है भुवनेश्वर कुमार का। भुवनेश्वर कुमार ने आज आते ही अपनी स्विंग का कहर बरपारा शुरू किया, जहां भुवनेश्वर कुमार ने पहला ओवर डाला विकेट मेडन, उसके अंदर उन्होंने बारी की पहली गेंद पर वेस्ले मेहदरवे को वापस पवेलियन का रास्ता दिखाया, जिसके चलते आज भुवनेश्वर कुमार ने आते ही भारतीय क्रिकेट टीम को एक मजबूत स्टार्ट दिलवाई। उसके बाद जीत के हीरो के लिस्ट में चौथे नंबर पर नाम जुड़ जाएगा अर्शदीप सिंह का, जहां पर हमने देखा एक तरफ से भुवनेश्वर कुमार ने अपने पहले ओवर में विकेट लिया तो अर्शदीप ने भी वैसा कुछ किया, जहां उन्होंने रेगिस चकाब्वा को वापस पवेलियन का रास्ता दिखाते हुए अपने पहले ओवर में सिर्फ तीन रन दिए। और उसके बाद जीत के हीरो के लिस्ट में पांचवें नंबर पर नाम आ जाता है मोहम्मद शमी का, क्योंकि जहां पर हमने देखा इंडिया के दोनों सलामी तेज गेंदबाजों ने अपने पहले ओवर में विकेट लिया तो मोहम्मद शमी ने कहा मैं भी कहां पीछे रहने वाला हूं। उन्होंने भी आते ही अपने पहले ओवर में खतरनाक सीन विलियम्स को वापस पवेलियन भेजा और दूसरे ओवर में भी एक विकेट लिया, जिसके चलते मोहम्मद शमी ने दो ओवर में चौदह रन देकर दो विकेट्स अपने नाम पर किए। और इन्हीं पांच खिलाड़ियों के बेहतरीन परफॉर्मेंस की बदौलत भारत ने जिम्बाब्वे को हार थमाते हुए पॉइंट्स टेबल के टॉप पर खत्म किया है और अब भारत की होगी सेमीफाइनल में भिड़ंत इंग्लैंड से 10 नवंबर को एडिलेड में। देखना होगा वहां भारत जीतता है या हारता है। और भारत के इस मुकाबले में जीत के पाँच हीरो हैं kl Rahul, suryakumar yadav, Mohammed Shami, Bhuvneshwar Kumar और अर्शदीप सिंह। इन पांचों में से कौन रहा आपका सबसे मन पसंदीदा खिलाड़ी? दीजिए अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए हमें यूट्यूब पे, फॉलो कर लीजिए फेसबुक पे। जानने के लिए T twenty cricket world cup से जुड़ा हर एक लेटेस्ट अपडेट, वो भी सबसे पहले।